हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, सत साहिब। मैं हूँ प्रिया और आज मैं एक ख़ास मुद्दे के साथ लाइव आई हूँ। आपने पढ़ भी लिया होगा कि जो आज का मेरा टॉपिक है वो Bollywood को लेकर है। Bollywood में के ज़रिए जिस प्रकार में समाज में एक बहुत ही बेकार, एक गंदा, एक अश्लील, अभद्र माहौल जो बन चुका है सिनेमा के कारण, चाहे Bollywood है, चाहे हॉलीवुड है, चाहे टॉलीवुड है, तो इन सब के कारण समाज जिस दिशा की तरफ जा रहा है, आज उसी विषय पर हम बात करेंगे। कुछ फ्रेंड्स लाइव आ जाएं तो मैं स्टार्ट करती हूँ। सबको मेरा नमस्कार, सत साहिब एक बार फिर से। तो चलिए करते हैं। जो सिनेमा है, Bollywood, हॉलीवुड, टॉलीवुड या जो भी है, फिल्में, सीरियल्स, कार्टून, ये किस चीज़ के लिए बने हैं? सबसे पहले इनका मकसद क्या है? ये हमें बताया जाता है कि आपको एंटरटेन करने के लिए हम फिल्में बनाते हैं, हम जो है सीरियल्स बनाते हैं, ये जो कार्टून्स हैं ये बनाए जाते हैं, वीडियो गेम्स बनाई जाती हैं। ठीक है, अगर एंटरटेन के नाम पर ये चीज़ें हो रही हैं तो एक एंटरटेन की क्या सीमा है? क्या आप किसी को एंटरटेन करने के लिए किसी भी हद तक गुजर जाओगे? आपकी कोई लिमिटेशन है उस चीज़ के प्रति कि आपको एक समाज में क्या, अच्छा दो व्यक्ति हैं, एक व्यक्ति अच्छी धार्मिक चीज़ें देखकर खुद को एंटरटेन करता है, जैसे कोई रामायण देखता है, महाभारत देखता है, वो उस तरीके से खुद को एंटरटेन करता है। और एक है जो फिल्में देखता है, गाने सुनता है। जो तीसरा पर्सन होता है वो बिल्कुल ही अभद्र, अश्लील प्रकार की फिल्में देखता है, गाने सुनता है। आजकल तो नेट सिस्टम है, नेट में देखता है। तो आप सबसे ज़्यादा जो प्रायोरिटी है किस व्यक्ति को दोगे?
आज के जो समाज में है, आज के टाइम पे जो देखा जा रहा है, सबसे ज़्यादा जो अभद्र, अश्लील, गंदी फ़िल्में देखने में देखना अच्छा मानता है या अश्लील फ़िल्में देखना अच्छा मानता है, उनको ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है, उन, उनकी ज़्यादा इच्छाएँ पूरी की जाती है। क्यों? जो ये फ़िल्म निर्माता हैं, ये निर्देशक हैं, ये फ़िल्म बनाते समय इनको सिर्फ़ एक और इनका एक मकसद रहता है कि पैसे कमाना। मनी मेक के सिवा इनका कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता। इनको किसी के भविष्य से कोई लेना देना नहीं होता है, चाहे कोई वीडियो गेम्स बना रहा है, जैसे पबजी है या ब्लू वेल है, तो इन लोगों को सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने पैसे कमाने से मतलब है। इनको इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इससे किसी की लाइफ कितनी ख़राब हो रही है, किसी के जीवन पर इसका कितना दुष्प्रभाव पड़ रहा है, या हमारे समाज पर, या हमारे देश पर, हमारी संस्कृति पर, हमारी सभ्यता पर इसका कितना बड़ा बैड इफ़ेक्ट पड़ रहा है, इम्पैक्ट पड़ रहा है, इस चीज़ से किसी को कोई लेना देना नहीं है। ये लोग फ़िल्में बनाते हैं, फ़िल्में बनाने के लिए वो नए नए हथकंडे अपनाते हैं, नई नई स्टोरियाँ गढ़ते हैं, मनगढ़ंत कहानियाँ, बनावटी, एकदम फेक, जो रियल लाइफ में कोई अपने जीवन में नहीं करता। अब जिस प्रकार की जैसे Bollywood सेलिब्रिटीज़ होती हैं, ये जिस प्रकार के कपड़े पहनती हैं, जिस प्रकार की बातें करती हैं, क्या आम सभ्य समाज में इस चीज़ को प्राथमिकता दी जाएगी? क्या आम जन समाज इस चीज़ को एक्सेप्ट कर सक, करेगा जो सभ्य समाज है? क्या आम जैसे गली मोहल्ले में जिस प्रकार के ये फ़िल्मों में कपड़े पहनती है, जिस प्रकार के ये गाने गाते हैं, ये गली मोहल्ले में ऐसे कपड़े पहन के निकल सकते हैं? सभी का जवाब होगा नहीं। क्यों सभी देखते हैं, सभी घूरते हैं, क्यों नहीं घूरेंगे अगला? आप लोग कहते हो कि हम छोटे कपड़े क्यों ना पहने, हम ये हमारे हमारी सोच है, हम जैसे मर्ज़ी पहने। तो आप वो आप कहते हो कि सामने वाला अपनी सोच बदले, आप क्यों चाहते हो कि सामने वाला अपनी सोच बदले? क्या आपने उसकी सोच बदलने का ठेका लिया है? और जो बहन बेटियाँ इस प्रकार के कपड़े पहनती हैं, अश्लील इतनी अभद्र कपड़े पहनती हैं, आम मतलब कि हर दूसरे घर में ऐसा सिस्टम चल पड़ा है कि पहनावे का कोई लिमिटेशन ही नहीं है कि किस प्रकार का पहनना चाहिए। ना माँ बाप रोकने वाले हैं, ना खुद ही जो यूथ है वो इस चीज़ को क्यों, इसका कारण क्या है? इसका कारण है जो ये फ़िल्में हैं, ये सिनेमा है, सीरियल्स हैं, इनको देख देख कर देख देख कर इन्होंने अपने दिमाग में वो चीज़ें बिठा ली हैं। वो उस फ़िल्म की हीरोइन या हीरो का पात्र खुद को समझने लग जाते हैं तो और उसको वो रियल लाइफ, वो तो रियल लाइफ में करते हैं, पैसा कमाने के लिए करते हैं, आप उस चीज़ को रियल लाइफ में करने लग जाते हो। ठीक है, उस प्रकार के कपड़े पहनने, बोलना चालना उस तरीके से करने लग जाते हो, जो एक सभ्य समाज में बिल्कुल शिष्ट तरीका नहीं होता, वो एक तरीके से अभद्र तरीका है। कोई भी इस चीज़ को अच्छा नहीं मानता। वो चीज़ें आप करने लग जाते हो, कोई रोकने टोकने वाला नहीं होता। आप कहते हो हम जो मर्ज़ी पहने ये हमारी मर्ज़ी होगी, ठीक है, मर्ज़ी सबकी है कि कोई किसी को नहीं रोक सकता, तो आप किसी को गलत सही सोचने से नहीं रोक सकते। जैसे अगर जैसे किसी साधु संत के रूम में आदमी चले जाए, वहाँ साधु संत के पोस्टर्स लगे होंगे, तो वहाँ ऑटोमेटिकली उस व्यक्ति का जो दिमाग है वो स्पिरिचुअल की तरफ जाएगा, आध्यात्मिक की तरफ जाएगा। और दूसरी तरफ अगर किसी रूम में शहीदों के हैं, जो जवान हैं, उनके पोस्टर लगे होंगे, उनकी वहाँ वर्दियाँ टकी होंगी, ठीक है, तो उस व्यक्ति की सोच ऑटोमेटिकली देश के प्रति जाएगा, एक जवान की तरह जाएगा कि हमें अपने देश के लिए कुछ करना चाहिए। और तीसरा, अगर किसी रूम में अश्लील गंदी फ़ोटोज़ लगी होंगी, अश्लील सामग्री वहाँ पे होगी, तो उस व्यक्ति की सोच है जो गलत दिशा की तरफ जाएगा। तो उसी प्रकार आम जन समाज में जिस प्रकार के आप कपड़े पहनोगे, जिस प्रकार का आप वातावरण क्रिएट करोगे, तो ऑटोमेटिकली फिर आप ऐसे कैसे किसी इंसान से उम्मीद लगा सकते हो कि इतने इतने गंदे माहौल में कोई राम की चर्चा करेगा, कोई परमात्मा की चर्चा करेगा। वो वही चर्चा करेगा जिस माहौल में वो पला बड़ा है, जिस माहौल, जो माहौल उसे मिला है। अगर किसी माँ जीन्स पहन रही है तो क्या बेटी को कौन रोक सकेगा जीन्स पहनने से? जो माँ ही खुद ऐसे काम कर रही है, फ़िल्में देख रही हैं, ठीक है, कोई माँ, आज के टाइम की जो फ़िल्में हैं, ठीक है, एक टाइम होता था फैमिली मिलकर फ़िल्में देखती थी, मगर आज के टाइम पर तो कोई फैमिली साथ बैठकर फ़िल्म भी नहीं देख सकती, इतना बुरा हाल हो चुका है। और लोग फिर भी देखने पर लगे हुए हैं, फिर भी सिर्फ और सिर्फ क्या नाम दिया जाता है कि एंटरटेन। आपने अपने आप को एंटरटेन करना है तो आप परमात्मा की तरफ क्यों नहीं जाते? आप क्यों रामायण देखो, महाभारत देखो, उनसे तो आपको कोई शिक्षा भी मिलेगी, मगर इन फिल्मों से आपको क्या मिलता है? आप तीन घंटे सिनेमा हॉल में बर्बाद करके आ जाते हो, ठीक है, पैसा लगा के आ जाते हो, ठीक है, और आप वहाँ से क्या लेके आते हो? अपने दिमाग में आप सोच के देखो, तीन घंटे की पिक्चर में आपने क्या ग्रहण किया, आपको क्या मिला? क्या घर में आप माँ बाप की रिस्पेक्ट करना सीख जाते हो? ठीक है, क्या आप अच्छा व्यवहार सीख जाते हो? फ़िल्मों में एक हीरो को किसी को मारते हुए, पीटते हुए दिखाया जाता है, ठीक है, वायलेंस दिखाई जाती है, न्यूडिटी दिखाई जाती है, वल्गैरिटी दिखाई जाती है। इन चीज़ों से आपको क्या क्या शिक्षा मिलेगी आपको? आप क्या प्रेरणा लोगे?
तीन घंटे में कहीं ना कहीं आपका, जैसे कोई व्यक्ति किसी पहलवान के अखाड़े में जाता है, कुछ दिन वहाँ रहता है तो ऑटोमेटिकली उसका खुद का मन भी वैसे ही बन जाता है, वो खुद को भी पहलवानी समझने लग जाता है, ठीक है, उस चीज़ का असर होता है। इसी प्रकार जो फ़िल्में हैं, इनका हमारे जीवन पर बहुत ही असर पड़ रहा है। बुरा और अच्छा तो मैं इसके बाद में बात करूँगी, पर जो असर पड़ रहा है वो अब यूथ देख, सामने देखा जा सकता है। जैसे अब सोशल साइट्स हैं, जैसे सोशल मीडिया, अब सबसे ज़्यादा एक्टिव जो है सोशल मीडिया है, तो जैसे टिकटॉक पर वीडियो बनाई जाती हैं, लाइक जैसे ऐप के द्वारा छोटी छोटी जो वीडियोस बनाती हैं, ये बनाने वाले कौन है? स्कूल कॉलेज के बच्चे जो स्कूल में पढ़ते हैं, कॉलेजेस में पढ़ते हैं, वो ये लोग ये छोटी छोटी क्लिप्स बना रहे हैं और उनको सोशल साइट्स पर डाल रहे हैं, ठीक है। फिर वहीं से कुछ और अन्य जो लोग होते हैं उनकी वीडियोस उठाते हैं और ऐसे वायरल करते हैं, ठीक है। तो क्या वो बच्चा स्कूल में पढ़ेगा? उसको तो सारा दिन माइंड में यही रहेगा कि चलो मैं शाम को घर पे जाऊंगा और टिकटॉक पर एक वीडियो बनाऊंगा, लाइक पर एक वीडियो बनाऊंगा, ऐसे करूंगा, वैसे। इस प्रकार से कितनी घटनाएं भी हो चुकी हैं भी वीडियो बनाने के चक्कर में या फेमस होने के चक्कर में। बहुत सारे लोग हैं जो युवा पीढ़ी है, बहुत सारी ऐसी गलतियां भी कर जाते हैं जिससे उनको अपनी जान से हाथ धोना पड़ता है। उसी प्रकार ये फ़िल्में हैं। फ़िल्में तो आज के टाइम पे, अगर आज के टाइम हम ऐसा माहौल हो चुका है, ऐसे हालात हो चुके हैं कि हम अपने परिवार के सामने मोबाइल भी यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि हमें नहीं पता कि क्या मोबाइल ऑन करते ही और क्या सामने आ जाए। इतना मतलब कि इतने जो ऐप्स हैं, ये शेयर it वगैरह है, इनके नोटिफिकेशन ऑफ करके रखने पड़ते हैं हमको। इसका कारण क्या है? मतलब कि ये पूरी तरीके से पैसे कमाने के चक्कर में लोगों की ज़िंदगी से, लोगों के भविष्य से, एक अच्छे समाज से उनका जो है बिल्कुल ख़त्म कर रहे हैं कि बस पैसा कमाना है। और लोगों को कह देते हैं भाई तुमको तो हम एंटरटेन कर रहे हैं। उनको एक एंटरटेन नाम की गोली दे रखी है, उससे बढ़ उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। अगर आप चाहते हो कि आपका बच्चा एक अच्छे समाज निर्माण में आगे आए, ठीक है, अच्छा नागरिक बने, अच्छा बेटा बने, ठीक है, तो वो कैसे बनेगा? वो फ़िल्में देखकर तो नहीं बनेगा। उसको आपको आध्यात्मिक की तरफ लाना पड़ेगा। आप उसको परमात्मा से जोड़ो, उसको अच्छी सीख दो। ये फ़िल्मों ने क्या देना है? माँ बाप, बेटा बेटी सब मिलकर फ़िल्में देखने लग जाते हैं। उन चीज़ों से आप, उन सबसे आप क्या लेते हो? वो आज आपके साथ देख रहे हैं, कल को सिनेमा हॉल्स में जाके देखते हैं, पैसे लगाते हैं, पैसे की बर्बादी, समय की बर्बादी, और जो आपके दिमाग पे उन चीज़ों का जो असर पड़ता है उसका अलग नुकसान आपको उठाना पड़ता है। आपको क्या पता है जो ये ये इंसान की जो मानुष जीवन की जो वैल्यू है वो कितनी ज़्यादा है? वो परमात्मा ने हमें ये शरीर किस लिए दिया है?
भक्ति के लिए दिया है, मोक्ष के लिए दिया है, एक अच्छा नागरिक बनने के लिए दिया है, समाज में एक उदाहरण बनने के लिए दिया है। कैटरीना और ये सलमान खान बनने के लिए नहीं दिया। आज की युवा पीढ़ी इन ची, सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा प्रभावित है, ठीक है। कपड़ों से लेकर आप देखो फटी फटी जीन्स पहनने लगी हैं, मतलब कोई बाउंडेशन ही नहीं रही आज के टाइम पर भी कोई कुछ भी पहन रहा है, कोई किसी को मतलब ही नहीं। वो अगला कहता है कि हमें क्या मतलब है, पहनने वाला कहता है कि ये मेरी सोच है, मैं जो मर्जी पहनूं। तो ये समाज से बुराई ख़त्म कैसे होगी? अश्लीलता को किसी भी तरीके से सही नहीं ठहराया जा सकता। आप जिन महापुरुषों की उदाहरणें लेते हो, जिस, जिन जो लेडीज़ हैं भी जिन्होंने मीराबाई होगी या देश के लिए झांसी की रानी होगी, देश के लिए जिन्होंने अच्छे कार्य किए हैं या एक अच्छे समाज निर्माण का कार्य किया है, तो आप उनके कपड़े दे, अपने उनके कपड़े देखे कभी भी वो कैसे कपड़े पहनते थे? आज के टाइम पर जो सॉन्ग्स हैं उनको एक तरीके से देवी देवताओं से जोड़कर इतने गलत तरीके से पेश किया जाता है यूथ के सामने कि बस एंटरटेन के नाम पे कुछ भी। एक मेरे को पीछे पता चला भी एक गाना भी आया है कि गणपति बाप्पा मोरिया, परेशान करे मोहि छोरिया, राधा तेरी चुनरी, और उसमें भी बहुत सारी जो वर्ड हैं वो बहुत ही गंदे यूज़ किए थे जो मैं नहीं यूज़ करूँगी, तो ये आप लोगों ने सुने भी होंगे। तो आप ये सोचो भी किस हद तक ये अश्लीलता फैल चुकी है, गाने से लेकर, फिल्मों से लेकर, वीडियो से लेकर, हमारे समाज को ये फिल्में दे क्या रही हैं? आप इन पर पैसा लगा रहे हो, इन लोगों को आप लोगों ने ही अमीर बनाया है। ये आज मर्सिडीज़ गाड़ियों में घूमते हैं, हवाई जहाज़ों में घूमते हैं, ये विदेश विदेशियों के सैर करते हैं, ये सिर्फ आप लोगों की देन है। अगर आप लोग इनकी फिल्में देखना बंद कर दो, इनके सीरियल्स देखना बंद कर दो, और जो ये सामग्री बेच रहे हैं आपको नेट के ज़रिए या टीवी के ज़रिए, आप इन चीज़ों को देखना बंद कर दो तो इनकी कोई औकात नहीं कि ये कुछ कर सकें। जनता को चाहिए कि इस इन चीज़ों का विरोध करे। क्यों इन चीज़ों का? आज जो भारत की संस्कृति है, सभ्यता है, इस पर सबसे बड़ा प्रहार सिनेमा का ही है। घर में कलेश है, अब फिल्मों में लड़ाई झगड़ा, सास बहू का कलेश दिखाया जाता है, ठीक है, उनकी आपस में इतनी फाइटिंग दिखाई जाती है, और क्राइम जो कैसे क्राइम किया किसी ने और उसके बाद क्या क्या किया, ठीक है, वो चीज़ें दिखाई जाती है। बहुत सी ऐसी न्यूज़ हमको देखने को मिलती है कि उसने इस सीरियल से ये क्राइम सीखा, उसके बाद उसने ये गुनाह किया, ठीक है। घर में सास बहू के झगड़े होते हैं, वो फिल्मों में देख कर, उस सीरियल्स में देख कर कहीं तो सीखते हैं। क्या फिल्में या सीरियल उनको अच्छा मैसेज देती हैं कि आप घर में अच्छे से बन, सबके साथ प्यार से व्यवहार करो? ये चीज़ें आपको कहाँ से सीखने को मिलेंगी?
आपको ये सिनेमा से तो नहीं मिल सकती। और ना हमने हमने अपने, जब तक हमने देखी तब तक हमने भी इनसे कोई अच्छा मैसेज लिया ही नहीं। हमें नहीं पता ही भी सिनेमा से क्या अच्छा मैसेज मिलता है कि जो लोग पागलों की तरह इनको फॉलो करते हैं, फिर कहते हैं मैं तो इसका बड़ा फ़ैन हूँ, फ़ोटो खिंचाने के लिए मरे जाते हैं, सेल्फी लेने के लिए मरे जाते हैं लोगों के साथ। वो अपनी गाड़ियों में घूम रहे हैं, आप उनके घर पे चले जाओ तुमको एक पानी का गिलास नहीं पूछेंगे और आप उसके बहुत बड़े फ़ैन हो, वो आपको जानता तक भी नहीं। तो आपका उसका फ़ैन होने का आपको क्या बेनिफिट हुआ? आप अपना समय, पैसा, चप्पल सब उस पे बर्बाद कर देते हो, आपको क्या मिला इस चीज़ से? मेरे जितने भी भाई बहन यहाँ पे वीडियो मेरे देख रहे हैं, अभी लाइव पर हैं, तो मेरा सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जितने भी आज के टाइम पे जो ये लड़कियाँ हैं, ज़्यादातर देखते हुए टिकटॉक पर ये लड़कियाँ, वैसे तो लड़के भी बनाते ही हैं, पर मोस्टली जितने मैं अपने हिसाब से बता रही हूँ, जितना मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा लड़कियों में, ये स्कूल कॉलेज की लड़कियों में इतना क्रेज़ हो चुका है ये टिकटॉक पर वीडियो बनाने का, ठीक है, फिल्मी गानों पर या उनके जो डायलॉग्स होते हैं उन पर, तो ये बहुत ही गलत है। मतलब कि हम जब अपने टाइम पर थे तो स्कूल से आना, अपने ट्यूशन जाना, ठीक है, पढ़ाई लिखाई, घर में मम्मी पापा की हेल्प करना, ठीक है, मगर आज का युवा क्या कर रहा है? स्कूल कॉलेज में भी वही टिकटॉक की बातें, घर पे जाकर वो उस पर वीडियो बनानी, अपलोड करनी, हर टाइम मोबाइल यूज़ करना, किस लिए? और फिर इससे क्या, इससे हमारी पढ़ाई पर भी असर पड़ता है और इससे हम क्या समाज में अच्छा मैसेज देंगे या क्या अच्छे हम नागरिक बनेंगे? जी, अगर कोई जितने भी इस मेरे पेज पर अगर हैं फैमिली, जो मम्मी पापा देख रहे हैं वीडियो को, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चीज़ को समझें और इस चीज़ को अपने घर में अपनाएं कि ये इन चीज़ों से हमें दूर होना पड़ेगा, तभी हमारे बच्चों में सुधार होगा। अगर घर में सब शराबी हैं तो बच्चा जो है वो रामायण नहीं बोलेगा, वो भी आप ही की तरह, आप ही की संगत वाला ही बनेगा। जैसा माहौल आप बच्चों को दोगे वैसे ही माहौल में वो पलेगा बढ़ेगा, तो आगे चलकर वो भी वही बनेगा, वो कुछ अलग नहीं बन जाएगा। फिल्में सिर्फ और सिर्फ हमें किस चीज़ का प्रचार करती हैं? अश्लीलता, नग्नता, ठीक है, लड़ाई झगड़ा, कलेश करना, ठीक है, क्राइम करना, क्राइम कैसे किया जाता है ये चीज़ भी आपको प्रॉपर सीरियल्स में दिखाया जाता है। रियलिटी शोज़ होते हैं, मतलब रियलिटी शोज़ में तो जैसे बिग बॉस है, ठीक है, कई और शो भी हैं, तो उनमें कितना मतलब कि पैसे कमाने के लिए लोग कुछ भी मतलब कोई उनकी बाउंडेशन नहीं है कि हमें हमें क्या देखना है राइट टू वॉच हम क्या देखना चाहते हैं, ठीक है? उस पर भी कुछ भी नहीं मतलब न्यूज़ चलाते हैं तो न्यूज़ देखते देखते कोई ऐड दे देते हैं, ठीक है? कुछ भी मतलब कि कोई लिमिटेशन ही नहीं है कि क्या, हम क्या देखना चाहते हैं। हमारे देखने का अधिकार भी हमसे छीन लिया है इस सिनेमा ने, इस जो टीवी ने। आज के टाइम पे चाहे कोई प्रोडक्ट बेच रहा है, कोई जो वीडियो बना रहा है, सिनेमा है, कोई भी है, ये सिर्फ़ मनी मेक है। इनका सिर्फ़ पैसे कमाने का उद्देश्य है। करोड़ों से अरबों बनने का, अरबों से अरबों बनने का उद्देश्य होता है। आपके फ्यूचर से इनको कोई लेना देना नहीं, आपके बच्चों के फ्यूचर से इनको कोई लेना देना नहीं होता। धार्मिक मुद्दों पर या सामाजिक मुद्दों पर कितनी फ़िल्में बनी हैं, आप खुद ही बताइए। जो लोग कहते हैं कि हमें फ़िल्मों से कुछ सीखने को मिलता है, आप मुझे बताइए आपने क्या सीखा है फ़िल्मों से? आपको क्या मैसेज मिला है फ़िल्मों से? कोई हो मुझे कमेंट करके बताएँ आपने क्या सीखा है फ़िल्मों से। रियल और रियल लाइफ में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। जो रियल लाइफ होती है वो बनावटी होती है, दिखावटी होती है, ठीक है। उनका जो बनाने वालों का मकसद सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना होता है और कुछ नहीं। उनको आपके फ्यूचर से, आपके भविष्य से कोई लेना देना नहीं होता। और आप लोग उनको देख देख कर उनके फ़ैन बन जाते हो, उनको फॉलो करने लग जाते हो, आपके वो आइडियल बन जाते हैं। मतलब कि ऐसे लोगों से आप प्रेरणा लोगे जिनको कपड़े पहनने का भी ढंग नहीं है कि एक सभ्य समाज में कैसे कपड़े पहने जाते हैं, तो आप उनसे क्या प्रेरणा लोगे, क्या सीखोगे?
फ़िल्में, जो फ़िल्मों में गाने गाए जाते हैं, इस ऐसे ऐसे गाने गाने लग गए कि घर में भी कोई उनको गा नहीं सकता, ठीक है, अपनी फैमिली के बीच में नहीं गा सकता। ऐसी ऐसी फ़िल्में हैं कि फैमिली में देख, देखी नहीं जा सकती फैमिली के साथ बैठकर, ठीक है। तो क्यों लोग इन चीज़ों को प्रमोट कर रहे हैं? क्यों लोग इन इन लोगों को देखते हैं? आप लोगों को इनको बैन करना चाहिए, इनके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए, इस अश्लीलता के खिलाफ। सिनेमा खिलाफ ना उठाइए, चलो आप सिनेमा के खिलाफ मत उठाइए, मगर अश्लीलता, अभद्रता, जो वायलेंस है, न्यूडिटी है, ठीक है, ये पोर्नोग्राफी है, इनके खिलाफ तो आप आवाज़ उठा सकती हैं ना। अगर आप सच में अच्छे नागरिक हैं, अच्छे समाज चाहते हैं, अपने आसपास अच्छा माहौल चाहते हैं, तो आप क्यों इन चीज़ों के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते? जिस दिन आप इन चीज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाओगे, या तो सिनेमा सुधर जाएगा या तो बंद हो जाएगा। ये इन दोनों में से एक काम जरूर हो जाएगा। संत रामपाल जी महाराज ने हमें सत्संग में यही बताया है और यही कारण है कि हम जो संत रामपाल जी महाराज के शिष्य हैं वो फिल्में नहीं देखते, वो अश्लील गाने नहीं सुनते या किसी प्रकार के भी जो आप वीडियोस ये बनाते हो, ये ये सब संत रामपाल जी महाराज के शिष्य नहीं करते, क्योंकि हमें इस अपने आध्यात्मिक पुस्तकों से यही ज्ञान मिला है कि जो इंसान का जो मानुष जीवन है ये अनमोल चौरासी लाख जूनियों के बाद मिलता है और ये इसका उद्देश्य मोक्ष प्राप्ति होता है, ना कि नाच गाना या खुद को एंटरटेन करने के लिए। एंटरटेन तो आप और जूनियों में भी हो जाओगे, बाकी के जो कुत्ते गधे बनोगे तो उसमें तो आपको ना कोई काम है ना कुछ, घूमते रहो। इस मानुष जीवन का सबसे मूल उद्देश्य परमात्मा की प्राप्ति, मोक्ष की प्राप्ति है। सत्संग और सिनेमा में ये ही सबसे बड़ा डिफरेंस है कि जो जो सिनेमा है वो सिर्फ आपको एंटरटेन के नाम पर कुछ भी परोसे जाता है, मगर जो सत्संग है वो आपको मोक्ष के लिए आपके आपका सबसे बड़ा हितैषी है सत्संग, जिससे आपको पता चलता है कि आपका अच्छे बुरे बुरे का आपको ज्ञान होता है कि आपके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है, आपको क्या करना चाहिए। आपको जब आप सत्संग सुनोगे तब आपको पता चलेगा कि ये सिनेमा असल में है क्या और ये हमको दे क्या रहा है, तब आप लोगों की आंखें खुलेंगी। अभी तो आपने उन फिल्मी हीरो की और हीरोइंस की पट्टियां बांध रखी हैं अपनी आंखों में और आपको उनके सिवा कुछ नहीं दिखता।
धार्मिक गानों को भी चाहे राधे कृष्ण को भी, उनको भी अश्लील गानों के साथ, सबसे बड़े हिंदू धर्म विरोधी तो आप लोग ही हो, ये सिनेमा ही है। हिंदू धर्म विरोधी ये सिनेमा ही है, जो जो देवी देवताओं के साथ अश्लील अभद्र गाने बनाता है, ठीक है, उनके साथ गलत गलत कमेंट जोड़कर, ठीक है, उन पर जो है फ़िल्में बनाई जाती है, गाने बनाए जाते हैं। आजकल के जो आप धार्मिक जो सीरियल्स बनाए जाते हैं, इनको भी देख लो, जो पहले के सीरियल थे और अब के, इनमें भी बहुत बड़ा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। मतलब टोटली रोमांस दिखाया जाता और कुछ भी नहीं। न्यूडिटी, रोमांस, वायलेंस और इन इन सब के सिवा कुछ भी नहीं है। और आप लोग तीन तीन घंटे अपना बर्बाद कर देते हो, सारा सारा दिन, छुट्टी वाले दिन आप सारा दिन या तो मोबाइल में मूवीज़ देखते हो या टीवी पर मूवीज़ देखते हो, सिनेमा हॉल में जा जा कर देखते हो, इतना पैसा लगाते हो, किस लिए? अपने बच्चों को भी लेके जाते हो साथ में दिखाने के लिए कि मेरा बच्चा ये सीखे। फिर आप कहते हो कि जब आपको बच्चा शराबी बनता है, ठीक है, आपसे मारपीट करता है, बदतमीजी करता है, मिसबिहेव करता है, तब आपको दुख होता है। जो आप बोओगे वही तो पाओगे ना। जब आप अपने बच्चों को संस्कार ही ऐसे दे रहे हो, आप उसको साथ में सिनेमा हॉल में लेके जा रहे हो, उसके साथ मूवीज़ देख रहे हो, अभद्र गंदे अश्लील गाने सुन रहे हो, तो आपके बच्चे कैसे अच्छे बनेंगे, कैसे आपके लिए अच्छा कार्य करेंगे, आपके आज्ञाकारी बनेंगे। आज का जो युवा पीढ़ी है आध्यात्मिक से बहुत दूर हो चुका है। उनको परमात्मा से कोई लेना जस्ट शो ऑफ है। ज, सिर्फ जिस दिन गणेश जी का जन्मदिन है, गणेश जी के आगे फ़ोटो खिंचा ली, ठीक है, शिव जी का है, शिव जी के आगे फ़ोटो खिंचा ली, ठीक है, फिर उसको शेयर पे शेयर करते हैं। इससे ज़्यादा अब युवा पीढ़ी के पास आध्यात्मिक स्तर पर ज्ञान कुछ नहीं रह गया। पहले के और सन 2000 से पहले और अब ये 2000 के बाद जब से ये सिनेमा आया है, ठीक है, उसके बाद से आप देखो कितना बड़ा जो डिस्टेंस है आपसी भाईचारे में, ठीक है, आपसी प्यार प्रेम में, ठीक है, आपसी मिलवर्तन में कितना बड़ा डिफरेंस आ चुका है। और ये सिर्फ और सिर्फ सिनेमा की देन है, क्योंकि आज घर घर में टीवी है, मोबाइल है, ठीक है, सब कोई इन चीज़ों को यूज़ कर रहा है, ठीक है। आज के टाइम पे स्कूल कॉलेज के बच्चे भी ये मोबाइल वगैरह यूज़ कर रहे हैं, तो इनसे इन इन पर क्या असर पड़ेगा? ये वही सीखेंगे जो ये देख रहे हैं। अगर कोई चोरी का विचार करता है तो चोरी का विचार करके वो दान थोड़ी ना करेगा, वो तो चोरी ही करेगा।
और चोर कहलाएगा। उसी प्रकार अगर कोई अश्लील अभद्र फ़िल्में देख रहा है तो उसके दिमाग में चोरी जारी की ये क्राइम रिपोर्ट देख देख रहा है तो उसके दिमाग में ऑटोमेटिकली वो चीज़ें घर करेंगे। उसके साधु संतों वाले विचार थोड़ी ना होंगे फिर। मेरा आज Bollywood को लेकर आने का मकसद यही था कि हम युवा पीढ़ी को इन चीज़ों के लिए प्रति आगे आना पड़ेगा और इनके खिलाफ आवाज़ उठानी पड़ेगी, ठीक है? और जो ये Bollywood एक तरीके से डर्टी Bollywood बन चुका है, ठीक है? तो इसके खिलाफ बहिष्कार करना पड़ेगा, हमें सिनेमा का बहिष्कार करना पड़ेगा और इनको सीधे लाइन पर लाने का सबसे बड़ा यही तरीका है कि आप ना अपने घर में इन चीज़ों को बढ़ावा दें, अपने बच्चों को खुद भी आप इन चीज़ों से दूर हो जाएँ, ठीक है? अपने बच्चों को आध्यात्मिक की तरफ़ जोड़े, परमात्मा की तरफ़ जोड़े, भजन कीर्तन की तरफ़ जोड़े। क्यों आप अपने बच्चों का अपना भविष्य खराब कर रहे हो? परमात्मा कहते हैं, मानुष जन्म दुर्लभ है, मिले ना बारंबार, तरवर से पत्ता टूट गिरे, फिर बहु न लगता डार। अंत समय जब आपका लास्ट टाइम होता है, तब आपको सब कुछ परमात्मा याद आने लग जाता है, तब आपको ये संसार एक सपना सा लगने लग जाता है। मगर जब तक आप अच्छे भले हो, ठीक है, हॉस्पिटल तक नहीं पहुँचे, तब तक आप अपनी मनमर्जियाँ करते हो, तब तक आपको हमारी बातें बकवास लगती हैं, आपको लगता है कि ये फालतू में बोल रहे हैं, ठीक है, अरे हम तो जैसे जिएँगे जिएँगे। पर जब लास्ट स्टेज पर होता है आदमी, तब उसको याद आता है कि मैंने गलत किया था, मुझे नहीं, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तब तब पछताए क्या हुए जब चिड़िया चुग गई खेत। जब आपका लास्ट टाइम आएगा तब पछताने से कोई बेनिफिट नहीं है। आपको जो करना है आपके अच्छे मतलब स्वस्थ शरीर में, अच्छे जीवन में, ये रहते, जीवन रहते रहते आपको करना पड़ेगा। बिल्कुल ये अश्विनी पटेल जी ने बताया कि गुजरात में नवरात्रि के बैनर में आधे कपड़े हुई लड़की का फ़ोटो डालकर रखा है। ये बहुत जगह ही मैंने देखी है, ये टीवी में भी कई बार आया है कि जैसे ये झांकियाँ होती हैं, ठीक है, और ये कोई नवरात्रे वगैरह होते हैं, इनमें बार गर्ल्स को बुलाकर नचाया जाता है, ठीक है, मतलब कि पूरा अश्लील माहौल बनाया जाता है। कहाँ परमात्मा रहेंगे, कहाँ भक्ति रहेगी, कहाँ मोक्ष की बातें रहेगी, कहाँ धार्मिक विचार रहेंगे। अगर यह ऐसे नाच गाना जहाँ होगा वहाँ आध्यात्मिकता कहाँ रहेगी? क्या जिन देवी देवताओं को आप लोग मानते हो, उन लोगों ने ये काम किए थे, ये फ़िल्में बनाई थी, आपको एंटरटेन किया था?
और जो गर्ल्स हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि आप जब कपड़े पहनो तो एक बार अपने आप को आईने में देख लिया करो कि आपने पहना क्या है। और उन्हें जो आपने पहना है उसके बाद लोगों के प्रति, लोगों के मन में आपके प्रति क्या भावना पैदा होगी। अगर आप नहीं चाहते कि लोग आपके प्रति कोई सोच रखे या आपको टोके टाके, तो ये आप तय नहीं करेंगे ना कि वो लोग आपके प्रति क्या सोचेंगे, आपको रिस्पेक्ट देंगे या नहीं देंगे। जैसे पहनोगे वैसी ही सोच लोगों के मन में आएगी। तो ये आपको करना आपको ही तय है, कोई तय नहीं करेगा कि आपने क्या पहना है क्या नहीं। मगर एक अगर आप अच्छे इंसान हो, अच्छे नागरिक हो, ठीक है, एक अच्छे संस्कारों वाली लड़की हो, तो आपको इस चीज़ पे विचार जरूर करना चाहिए। घर में आप जैसे मर्जी रहो, मगर जब आप बाहर जाते हो, ठीक है, पब्लिक के बीच में जाते हो, समाज के बीच में जाते हो, तो आपको एक अच्छी उदाहरण बनना चाहिए, बल ना कि ये सोचना चाहिए कि लोग जो मर्जी सोचते रहें। आधे आधे कपड़े पहनने का जो ये लड़कियां पहनती हैं, इनका क्या मकसद होता है ये पहनने का? एक चीज़ ये, चलो ये मुझे क्लियर कर दीजिए। जैसे ये दिल्ली हो गया, चंडीगढ़ हो गया, ये मुंबई हो गया, बड़े बड़े शहरों की लड़कियां जिस प्रकार के कपड़े पहनती हैं, फटे फटे कपड़े पहनती हैं, आधे कपड़े पहनती हैं, तो इनका ऐसे कपड़े पहनने का मकसद क्या होता है? इनका मकसद यही होता है कि पुरुष समाज इनको देखे, इनके लिए सीटियां बजाए, यही चाहते हो, यही मकसद होता है। नहीं तो एक जो सभ्य समाज, अच्छे घर से लड़की जो होगी, जिनकी जिनके माँ बाप ने अपनी लड़की को अच्छे संस्कार दिए होंगे, वो कभी नहीं चाहेगी कि लोग उसे घूरे। तो आप लोग ये क्यों नहीं समझते? किसी को अगर आज के टाइम पे ये सही बात है कि कहाँ द्रौपदी के चीरहरण के कारण महाभारत हो गया था, और आज के टाइम पर किसी को पूरे कपड़े पहनने को बोल दो तो उस पर महाभारत हो जाती है। ये सच में घोर कलयुग आ गया है। ये घोर कलयुग ही है। आप कृष्ण जी को अपना इष्ट मानते हो, ठीक है, महाभारत देखते हो, और इतने मतलब कि आप एक तरफ तो आप अपने आप को आध्यात्मिक भी घोषित करते हो, ठीक है, फिर उनको बिल्कुल फॉलो करने के बजाय आप पश्चिमी सभ्यता को फॉलो करते हो, तो आपका क्या स्टैंड रह गया?
आज के टाइम पर जो अंग्रेज है और इंडियन है, जो लड़कियां हैं चाहे लड़के हैं, इनमें कोई फ़र्क नहीं रह गया। लड़के बालों कर, बालों में कलर करा कर, गोगल्स लगा कर बुलेट घुमाते फिरते हैं। क्या अपने आप को बड़े तीस मार खां समझते हैं? क्या इनका क्या संस्कार है? एक तो माँ बाप भी पता नहीं कि कैसे, तो माँ बाप जो अपने बच्चों पे कोई रोक टोक ही नहीं करते, जो जैसा मर्जी लड़का घूमे, ठीक है, लड़की घूमे, कोई पूछने वाला ही नहीं है। स्कूल, कॉलेज, हॉस्टल्स में लड़कियां रहती हैं, उनसे कोई पूछने वाला ही नहीं है कैसे कपड़े पहनती हैं। इवन मैंने खुद देखा है कि लड़की जो है माँ बाप के साथ ही आती है, शॉपिंग करने आती है, घूमने आती है, और उसने इतने बकवास कपड़े पहने होते, कोई माँ, चलो पापा को ना चाहिए, माँ को तो होना चाहिए। फिर आप कहते हो कि मेरी जो लड़की है बहुत सीता जैसी बने। जितने भी लोग मुझे इस टाइम लाइव देख रहे हैं, मेरा रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि लोगों के कानों तक ये बात पहुँचे। और जो ये लोग फेसबुक पर या इंस्टाग्राम पर या कोई भी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जो ये पेजेस बनाते हैं, अभद्र अश्लील पोस्ट डालते रहते हैं, आप एक बार सोचें, आपके घर में भी भाई बहन होंगे, आपके घर में माँ बाप होंगे, अगर कोई उनको ऐसी फ़ोटोज़, वीडियोज़ ऐसे भेजे, ठीक है, तो आपको कैसा लगेगा? ऑब्वियसली आपको बुरा लगेगा। तो वैसे ही बाकियों के भी भाई बहनों को समझना चाहिए, बाकी भी आपकी जैसे आपकी बहन है वैसे भी बाकियों की बहनें हैं, बाकियों के भाई हैं, ठीक है। तो जैसा व्यवहार आप अपने परिवार के साथ चाहते हो, अपनी बहन के साथ चाहते हो, अपने भाई के साथ चाहते हो, वैसे ही व्यवहार दूसरों के प्रति रखिए, तभी औरों को भी और आपके परिवार को भी सुख की सांस मिलेगी। और जब तक आप इन लोगों का विरोध नहीं करते, इन चीज़ों का विरोध नहीं करते, तब तक ये चीज़ें सुधरने वाली नहीं हैं। क्योंकि आप लोग यहाँ पे सहमति दिखाओ दिखाओगे और बाद में फिर आप वो देखने जाओगे तो उस चीज़ का कोई बेनिफिट नहीं है। अच्छे अच्छे भाषण हर कोई दे जाता है, मगर उसको अपने जीवन पे उतारते कितने हैं, ये ये सबसे बड़ी बात है।
यही कारण है कि संत रामपाल जी महाराज के जो शिष्य हैं और संत रामपाल जी महाराज ने सबसे पहले इस चीज़ को बैन किया है। इन्होंने इस चीज़ के खिलाफ आवाज़ उठाई है कि हमें सिनेमा का बहिष्कार करना है एक तरीके से। और जब हम सिनेमा का बहिष्कार करेंगे, कोई लोग उनकी फ़िल्में नहीं देखेगा, कोई उनको पूछेगा नहीं, तो कहाँ से वो लोग अरबों खरबों वाले बन जाएँगे, ठीक है? कहाँ से फिर वो अपनी ये फ़िल्में बनाएँगे? फ़िल्में बनाने के लिए भी करोड़ों रुपया चाहिए होता है, करो, करोड़ों अरबों रुपये लगाते हैं। ये कहाँ से आता है इनके पास? ये आप लोगों की जेबों से ही आता है। आप लोग सारे दिन में दिहाड़ी मजदूरी करके, ठीक है, कमा कर अपने खून पसीने की मेहनत की कमाई उन फ़िल्में बनाने वालों को देने चले जाते हो और वो उन फ़िल्मों से ऐश परस्ती करते हैं, समाज में गंदा मैसेज देते हैं। तो उस पाप के भागी भी आप ही हो। आज समाज में जो जो सेक्सुअल हैरासमेंट बढ़ रहा है, ठीक है, रेप केसेस बढ़ रहे हैं, इसमें कहीं ना कहीं सबसे बड़ी भागीदारी सिनेमा की ही है। मैं ऐसा नहीं कर रही कि जब तक सिनेमा नहीं था ये चीज़ें नहीं होती थी, मगर बहुत ही कम मात्रा में होती थी, कहीं कहीं सुनने को मिलता था। क्योंकि जो सिनेमा है ये अश्लीलता को बढ़ावा दे रहा है और जो चीज़ें अश्लीलता को बढ़ावा देंगी तो ऑब्वियसली ये जो पुरुष समाज में इसकी, इसमें गलत मैसेज आएगा इस चीज़ के प्रति, तो दूसरों की बहन बेटियों को फिर कैसे अच्छी निगाह से देखेंगे? जो फ़िल्मों में हीरो को ही ऐसे दिखाया गया है और कहीं ना कहीं जो युवा पीढ़ी है उस फ़िल्म में दिखाई हीरो या हीरोइन को खुद ही मानने लग जाते हैं कि मैं ही हूँ जैसे वो हीरो हूँ, मैं ही वो जैसे हीरोइन हूँ, और जैसे वो हरकतें वो फ़िल्मों में करते हैं वो अपनी रियल लाइफ में करने लग जाते हैं। हाँ जी, सोच बदलेगी तो समाज बदलेगा। सबसे पहले हमें अपनी सोच बदलनी पड़ेगी। हमें पहले सोच तभी बदलेगी जब हम इन चीज़ों को बिल्कुल इन चीज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाएँगे, हम इन चीज़ों को देखना बंद करेंगे, इन चीज़ों का बहिष्कार करेंगे, अपने बच्चों को, खुद को आध्यात्मिक की तरफ जोड़ेंगे, परमात्मा की तरफ जोड़ेंगे। जो हमारा मेन मकसद है, जो हमारा मेन मोटिव है, जो मानव जीवन जीवन जो मिला है, इसका मेन मोटिव जो है वो यही है और इसके अतिरिक्त कुछ भी नहीं।
अनिल कुमार जी, टीवी न्यूज़ वगैरह जो हैं, ठीक है, अगर मान लीजिए आपको पता लग गया कहाँ क्या हुआ, तो उससे क्या हो जाएगा? क्या उससे आपका समाज सुधर जाएगा? जब ये पीछे जो ये निर्भया कांड हुआ था, तो कितना ज़्यादा न्यूज़ वालों ने ये मुद्दा उठाया था। ये सब जगह ना जाने कितनी जो लड़कियां हैं, इनके साथ आए दिन ऐसी घटनाएं होती रहती हैं, ठीक है। तो कुछ एक मुद्दे हैं जो न्यूज़ वाले उठाते हैं, ठीक है। तो क्या उसके बाद, उन लोगों को इतना न्यूज़ दिखाने के बाद क्या कोई समाज में बदलाव आया? क्या परिवर्तन आया? क्या रेप केसेस होने बंद हो गए? क्यों नहीं हुए? इसका कारण क्या है? इसका कारण यही है कि इसकी जो मूल जड़ है अभी वो वही है। मूल जड़ क्या है? ये सिनेमा है। ये Bollywood सेलिब्रिटीज़, ये हॉलीवुड सेलिब्रिटीज़, आप ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं हो किस प्रकार के कपड़े पहनती हैं। क्या उन चीज़ों को देखकर आप अच्छे समाज निर्माण की सोच रख सकते हो? क्या आप सोच सकते हो कि आपके जो बच्चे हैं वो एक अच्छा जवान बनेंगे या अच्छा किसान बनेंगे या अच्छा भगत बनेंगे या सूरवीर बनेंगे? प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग वीडियो मेरी देख रहे हैं, अभी लाइव हैं, तो अगर वो कोई सवाल कोई पूछना चाहते हैं या अपना कोई ओपिनियन देना चाहते हैं, वो ज़रूर बताएं। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये जितने भी फेसबुक ग्रुप हैं इन तक ये मैसेज जाए। और जिन लोगों ने ये ग्रुप भी बना रखे हैं, पेजेस बना रखे हैं अभद्र अश्लील, तो उन लोगों को मैसेज मिले और उनको पता चले वो कर क्या रहे हैं। क्योंकि हर घर में किसी के भाई होगा तो किसी की बहन होगी, किसी की बेटी होगी। तो आप लोग फॉलोवर बढ़ाने के चक्कर में, फ्रेंड्स बढ़ाने के चक्कर में जो समाज में गलत प्रभाव छोड़ रहे हो, उससे आपको ही, आपके परिवार को सबसे पहले नुकसान होगा।
जो संत रामपाल जी महाराज का विरोध करते हैं तो उनको एक बात बता दूँ कि संत रामपाल जी महाराज के शिष्य किसी प्रकार की कोई फ़िल्में नहीं देखते और ना किसी प्रकार के अश्लील अभद्र गाने सुनते हैं। आप लोग तो देवी देवताओं को मानने वाले, देवी देवताओं पर जो मज़ाक उड़ाया जाता है, ठीक है, वही गाने आप दस दस बार दिन में सुन लेते हो। और अगर संत रामपाल जी महाराज कोई हकीकत बात करते हैं तो आप उनका विरोध करते हो। आप उन हीरो हीरोइन का विरोध क्यों नहीं करते? वो डायरेक्टर, निर्देशक, उनका विरोध क्यों नहीं करते कि आपने किस आधार पर ये फ़िल्में बनाई? पद्मावत फ़िल्म दिखाने के लिए सरकार ने सिनेमा हॉल के बाहर सिक्योरिटी लगा दी, पुलिस लगा दी कि लोग मतलब कि कंफर्टेबल होकर फ़िल्में देख सकें, कोई उनका विरोध ना करे। और एक जगह सत्संग चल रहा था तो सत्संग जाकर बंद करवा दिया। ये हरियाणा की खट्टर सरकार के काम है। खैर, उस पर तो फिर कभी लाइव आएँगे। तो आज का जो मेरा मुद्दा यही है, आज का जो मेरा टॉपिक यही है कि जो Bollywood डर्टी Bollywood बन चुका है, ठीक है, अश्लील, अभद्र हिंसात्मक सामग्री बेचने वाला एक दुकानदार बन चुका है और लोग उनसे खरीदे जा रहे हैं एंटरटेन के नाम पर। तो ये लोगों को समझना होगा, जनता को समझना होगा, वो लोग नहीं समझेंगे क्योंकि उन लोगों को उस चीज़ से पैसा मिलता है, वो उनका प्रोफेशन है, ठीक है। ये आपको समझना होगा कि आप क्या खरीद रहे हो। आप मार्केट में जब एक छोटी सी दस रुपए की चीज़ को भी दस बार टोल के देखते हो तो एक बार जो आप ये तीन सौ, चार सौ, हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये सिनेमा हॉलों में खर्च कराते हो, आपने कभी सोचा है कि इन चीज़ों से हम क्या ग्रहण करेंगे? हमारे बच्चे, हमारी फैमिली, इन चीज़ों से क्या असर पड़ेगा? तीन घंटे आप बर्बाद करके आ जाते हो बिना किसी ऑब्जेक्शन के। सिनेमा को चाहिए कि अगर वो दिखाना चाहते हैं तो ऐसी चीज़ें दिखाएँ जिससे समाज निर्माण में वो योगदान करें, जिससे अच्छा समाज निर, अच्छा समाज का निर्माण हो, भाईचारा बढ़े, प्रेम बढ़े आपस में, सब लोग भाई बहन की तरह प्यार प्रेम से रहें जैसे पहले रहते थे जब तक ये सिनेमा नहीं था।
परमात्मा की तरफ जोड़े, आध्यात्मिक चीज़ें दिखाएं, सच झूठ का निर्णय करें। चाहे ये न्यूज़ वाले हैं, चाहे ये फिल्में फिल्में वाले हैं, चाहे ये सीरियल्स वाले हैं, कार्टून वाले हैं, इन चीज़ों को ये सोचना चाहिए। मगर ये नहीं सोचेंगे, ये हंड्रेड परसेंट नहीं सोचेंगे, क्योंकि ये उनका प्रोफेशन है और ये फिल्में बनाते हैं और इन फिल्में बनाकर ये करोड़ों रुपया कमाते हैं। जिसके घर में कोई सी कोई चीज़ अच्छी बुरी बेचने से करोड़ों रुपया आता है तो वो उस चीज़ को क्यों बंद करेगा? ये आप लोगों को देखना बंद करना होगा, तभी ये चीज़ें बंद होंगी। जब आप आप लोग इन चीज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाओगे, इन चीज़ों को बहिष्कार करोगे, देखना बंद करोगे, तब ये चीज़ें बंद होंगी। जिस प्रकार आपने पद्मावती फिल्म का विरोध किया था, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा तो नहीं, इतना ज़्यादा विरोध के बावजूद मगर सरकार की उनको सपोर्ट थी, इसी कारण वो फिल्में चल पड़ी। और मगर फिर भी कुछ बहुत चीज़ें, चलो ज़्यादा नहीं तो कुछ तो परिवर्तन हुआ, चाहे वो नाम में परिवर्तन हुआ, चाहे वो फिल्म के सीन में परिवर्तन हुआ, कुछ तो हुआ। तो इसी प्रकार जब आप इन गंदी फिल्मों का, इन गंदे गानों का, ये सिनेमा का विरोध करोगे, तब ये चीज़ें बदलाव में आएंगी, तब इनको अकल आएगी। ये वो नहीं दिखाते जो आप देखना चाहते हो, ये वो दिखाते हैं जिससे इनकी कमाई होती है। ये अपनी तरफ से आपको ज़बरदस्ती दिखाते हैं, आप नहीं भी देखना चाहते तो अच्छी भली फिल्म में भी कोई भी बकवास सीन चला देते हैं। दोरेंद्र जी, कुछ भी नहीं, आप पहले देख लें, वीडियो पूरी देखें तो आपको पता चलेगा कि हमारा जो विषय है वो क्या है। कुछ भी तो सिनेमा वाले चला देते हैं। सबको मेरा सत साहिब नमस्कार। दुनिया को समझना होगा, क्योंकि आज के टाइम पर लोग एजुकेटेड हैं, पढ़े लिखे हैं, कोई अनपढ़ तो है नहीं, किसी को बरगलाया नहीं जा सकता। ये आप लोगों को, युवा पीढ़ी को खुद सोचना पड़ेगा, अपने अच्छे बुरे का उनको समझ हो लेनी पड़ेगी कि वो कर क्या रहे हैं। अगर आप कोई अच्छा साइंटिस्ट बनना चाहते हो, डॉक्टर बनना चाहते हो, ठीक है, अगर आप आध्यात्मिक लाइन में जाना चाहते हो, कोई जवान बनना चाहते हो, तो आपको उस प्रोफेशन में अपना हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा। टिकटॉक पर वीडियो बनाकर आप कुछ नहीं बन सकते।
कोई सोशल मीडिया पर गाने गाता है, फेमस हो जाता है, कोई आँख मटकाता है, फेमस हो जाता है। अब आप सोचो भी एक जो वो सीन है प्रिया वरियर का, तो उसने वो जो सीन है जो स्कूल लाइफ का है, वो स्कूल के अंदर वो जो क्लासरूम के अंदर जो उसने सीन किया है, उसका जो स्कूल कॉलेज में पढ़ने वाली लड़कियां उस उन पर क्या असर पड़ा होगा। और वो लड़की इतनी फेमस होगी, उसके बाद ये जो रानू मंडल है ये फेमस होगी गाने गा गा कर। जो युवा पीढ़ी है, जो ये सोशल मीडिया है, वो अच्छी बात को क्यों नहीं ऊपर उठाता? क्यों कुछ भी वायरल हो जाता है? बजाय सच्ची और इफेक्टिव बात की बजाय कुछ भी वायरल हो जाता है, कोई भी फेमस हो जाता है। हमें फेमस, किसी के फेमस होने से दिक्कत नहीं है, बात यह है कि जो सही है उस बात को दबा दिया जाता है और जो फालतू की बातें हैं जिसका कोई समाज निर्माण में या अच्छे निर, समाज के निर्माण की कोई लेना देना नहीं है, उसको सोशल मीडिया उठाता है, उसको उन बातों को इम्पोर्टेंस दी जाती है, उन पर यूट्यूब पर वीडियोस बनाई जाती हैं, फिर ऐसे ऐसे उनको वायरल कर दिया जाता है, वो फेमस हो जाती हैं। इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर ये सेलिब्रिटी है, कोई भी हीरो हीरोइन है, किसी कितने गंदे अभद्र कपड़े पहनकर फ़ोटो डालती हैं और लोग जो हैं लाइक पर लाइक, कमेंट पर कमेंट करते हैं, जैसे वो आप लोगों के रिश्तेदार लग रहे। आप लोगों ने सिर्फ वो सिनेमा के एक घुट्टी पी रखी है एंटरटेन नाम की, बाकी और कुछ भी नहीं है। और इन चीज़ों से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा सिवाय गंदगी के, ठीक है, सिवाय अश्लीलता के। और उसका सबसे बड़ा प्रभाव हमारे समाज में देखने को मिल रहा है, हमारे जो आस पड़ोस में देखने को मिल रहा है, ठीक है। आजकल की जो लड़कियां जिस प्रकार रह रही है उनमें वो चीज़ें देखने को मिल रही हैं। हम लोगों को ही शर्म आ जाती है, मगर वो पहनने वालों को शर्म नहीं आती कि हमने पहना क्या है।
और मेरा एक सही बात कही है, एक मैं और बात करना चाहती हूँ कि जितने भी पेरेंट्स यहाँ देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों को स्कूल कॉलेज लाइफ में, खासकर स्कूल लाइफ में तो मोबाइल, एंड्रॉयड फ़ोन बिल्कुल मत दें, ठीक है? क्योंकि ये मोबाइल जो है, उनको बिगाड़ने का सबसे पहला साधन यही है। हाँ अगर वो कुछ उनको नेट से कुछ चाहिए तो साइबर कैफ़े से जाकर निकलवा सकते हैं, या आप अपने सामने ही उनको मोबाइल यूज़ करने को दें, ठीक है? वैसे उनको खुद से पर्सनल मोबाइल लेकर ना दें। अगर आप अपने बच्चों को अच्छा जो है, दुरेंद्र जी, हमारी सोच, हमने अपनी सोच बढ़ाकर ही बोला है। हम उन 2019 में जी रहे हैं तो क्या कपड़े उतार कर बैठ जाएँ? हम किसी भी मतलब आधुनिकता के नाम पर आप कुछ भी, आप कुछ भी पहन लो। किसने कहा है? क्या आपके शास्त्र कहते हैं? क्या आपके बड़े बुज़ुर्ग कहते हैं? आधुनिकता क्या है? ये विकास है समाज का। लड़कियाँ क्लबों में जाकर दारू पीती हैं, डांस करती हैं, लड़कों के साथ घूमती फिरती हैं। आप अपनी बहन बेटी को भेज सकते हो ऐसे? अगर आप भेज सकते हो तो आप भेजो, और ये आपकी सोच होगी, ये हमारी नहीं होगी। ये एक सभ्य समाज के किसी की भी नहीं होगी। आप अपनी पर्सनल जो सोच है अपने तक सीमित रखें। कम से कम आप सही बात को तो अप्रिशिएट करें, सही बात को तो साथ दें। आप सोशल मीडिया पर कमेंट कर रहे हो, ठीक है? कमेंट करने से पहले आप ये सोच, ये नहीं कि कमेंट करते और चलते बनो। आप सोचो तो सही आप कह क्या रहे हो। नहीं, आप बोल तो रहे हो ना कि आप हम आधुनिक जीवन में जी रहे हैं 2019 में जी रहे हैं 25 भी आएगा 30 भी आएगा, तब क्या करोगे? अगर अभी से यही हाल है।
आधुनिकता के नाम पर अश्लीलता को बढ़ावा नहीं दिया जा सकता और ना हम देंगे। हम इसका विरोध करते हैं और करते रहेंगे, चाहे वो सिनेमा दे रहा है, चाहे वो कोई भी दे रहा है। ये जितने कथावाचक, ये जितने मंडलियां साधु संतों की बैठी हुई हैं, ये क्यों नहीं इन चीज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाती? बहुत धर्मी बने फिरते हैं ये लोग, धर्म के ठेकेदार बन जाते हैं। इनको ये जो समाज में सिनेमा गंदगी फैला रहा है, इन ये गंदगी नहीं दिखती? ये अगर आपके हितैषी हैं तो ये इस चीज़ों के खिलाफ क्यों नहीं आवाज़ उठाते, क्यों इन चीज़ को बैन नहीं करते? सबके सब अपना बिजनेस चला के बैठे हुए हैं, सबको अपने पेट भरने से और अपने बैंक के खाते, अपने अकाउंट भरने से मतलब है। उन लोगों को आपसे कोई लेना देना नहीं है। और यहाँ पे बैठकर मैं लाइव इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मैं संत रामपाल जी महाराज की शिष्या हूँ और उनका ही यह ज्ञान है, इसलिए। और उन्होंने कहा कि बच्चों, मेरा जो ये ज्ञान है ये सब तक फैलाओ कि संत रामपाल जी महाराज क्या ज्ञान देते हैं। आपने तो वो सुना जो मीडिया ने बताया, हम वो बता रहे हैं कि जो हमारा जो खुद का एक्सपीरियंस है। आधुनिकता के नाम पर नग्नता और अश्लीलता को बढ़ावा नहीं दे सकते, ना हम देंगे। अगर हमें अच्छे समाज का निर्माण करना है तो हमको इस चीज़ का विरोध करना पड़ेगा और हम करेंगे। जो सभ्य समाज होगा, जो इस चीज़ को कहीं ना कहीं स्वीकार करेगा, इस सच्चाई को स्वीकार करेगा, तो इस चीज़ को अपने घर में ज़रूर अमल करेगा, इस चीज़ के बारे में ज़रूर सोचेगा। प्रिंस कुमार जी, कोई अगर नहीं मानता तो आप भी मेरी तरफ एक दो लाइव कर दीजिए इसी मुद्दों पर, कहीं कभी तो शर्म आएगी उन लोगों को। अगर एक व्यक्ति बोलेगा, दो व्यक्ति बोलेगा, तीन बोलेंगे, तब जाकर इन लोगों में सुधार होगा। और सबसे पहले सुधार अप- अगर किसी का कोई सवाल है तो पूछ सकता है। मोनिका केजरीवाल, हेलो।
दिल्ली हो गया, चाहे मुंबई हो गया, चंडीगढ़ हो गया, खैर अब तो हर जगह ये चीज़ हो चुकी है। पहले तो कहीं कहीं ये चीज़ें ऐसे लोग अभद्र जो अश्लीलता का प्रचार करते हैं, ये लोग देखने को मिलते थे, मगर हर अब तो जगह जगह ये हर ये चीज़ें हो चुकी हैं। चाहे दिल्ली चले जाओ, पहले तो जो लोग थी, लेडी थी, लड़कियाँ थी, आफ्टर मैरिज ही जो थी लिपस्टिक का इस्तेमाल करती थी, मगर अब तो अनमैरिड ही लड़कियाँ लाल होंठ करके, बाल खुले करके चुड़ैलों की तरह घूमती हैं और ख़ुद को ऐश्वर्या राय समझती हैं। सोहन लाल जी thank you. मगर मैं आपको बता दूं कि ये मेरी, खैर एक अच्छे इंसान, एक अच्छे नागरिक होने के नाते तो ये सोच होनी ज़रूरी है, मगर इस चीज़ को हंड्रेड परसेंट संत रामपाल जी महाराज के शरण में आने के बाद ही इम्प्लीमेंट हुआ है इस चीज़ पर कि हम चीज़ों को, इस चीज़ को, ठीक, हम चीज़ों को, इन चीज़ों को गलत मानते हैं। जो सभ्य समाज है इन चीज़ों को गलत मानता है, अश्लीलता, न्यूडिटी, ये पोर्नोग्राफी, इन चीज़ों को गलत मानता है, मगर वो इन चीज़ों को विरोध नहीं करता, वो अपने तक ही सीमित रखता है, फिर भी उन चीज़ों को देखता है, चलता रहता है। मगर जब हम इन चीज़ों पर हंड्रेड परसेंट इन पे जब काम तब होगा जब हमें हम आध्यात्मिकता से जुड़ेंगे, हमको पता चलेगा ये कितनी चीज़ें गलत हैं। जो किसी को भी मानता है, अगर वो हंड्रेड परसेंट अपने जो स्पिरिचुअल पाथ है उस पर चलता है तो वो वो है इन चीज़ों को नहीं करेगा, क्योंकि जो परमात्मा से डरने वाला है वो क्यों समाज में गलत मैसेज देगा। चाहे मीराबाई है, ध्रुव प्रहलाद है, कितने जो भगत हुए हैं, तो उन्होंने समाज में एक अच्छा मैसेज ही दिया है, परमात्मा से डरने वाले थे वो।
जो परमात्मा से डरेगा तो वही तो अपने परिवार में, अपने माँ बाप के साथ, अपने समाज में सही व्यवहार रखेगा, सबके साथ सही से रहेगा। और ये जितने लोग मेरे जो लाइफ पर हंस रहे हैं या कमेंट कर रहे हैं अगेंस्ट जो इस चीज़ के है, तो वो पक्का ये चीज़ें देखते हैं और देखते भी हैं, उन चीज़ों का साथ भी देते हैं। और ये अपने घर में अपनी बहन बेटियों का भी विरोध नहीं करते होंगे, वो कैसे भी रहती होंगी, चाहे कैसे भी घूमती होंगी, क्योंकि हमारे माँ बाप ने तो जो हमें संस्कार दिए हैं वो हम आगे बता रहे हैं और आगे हम चाहते हैं कि जो अच्छी चीज़ें हैं वो समाज में हो, ताकि हर जो लड़की का है, बहू बेटी का घर से निकलना दूभर ना हो। आज के टाइम पर कोई भी लड़की वो अकेली नहीं जा पाती कहीं भी, उसको अपने साथ कोई ना कोई फ्रेंड चाहिए होती है, कोई ना कोई किसी का साथ चाहिए होता है, सहारा चाहिए होता है। क्यों? क्योंकि आज के टाइम पर समाज ऐसा बन चुका है, अकेली लड़की को हर कोई घूरता है, उसको अपना डर लगा रहता है। तो ऐसा क्यों है, ऐसा माहौल ही क्यों बना? ये जो भारत की भूमि, देवताओं की भूमि, इतने जो संस्कारिक जो भूमि इस चीज़ को कहा जाता है, और उस माहौल में, उस उस देश में ये चीज़ें, ऐसा माहौल बना हुआ है, क्यों बना हुआ है? आप इन चीज़ों के बारे में विचार करें और सोचें। धुरेंद्र जी, अगर सोच सही है तो फिर अगर मगर परंतु का तो कोई सवाल ही नहीं रहता। आप इस चीज़ को शेयर करें। अगर आपको लगता है कि हम सही बोल रहे हैं, हमने कोई गलत बात नहीं की, तो आप इस चीज़ को शेयर करें, अप्रिशिएट करें। हम किसी के जीने का तरीका चेंज कर भी नहीं रही है, मगर एक समाज के निर्माण में जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो हम समाज तक ज़रूर पहुंचाएंगे, क्योंकि हमारे एक अच्छे नागरिक होने का भी कोई फ़र्ज़ बनता है।
आप ये जितने भी ये लोग हैं, ये जितने भी फालतू की बकवास करते हैं, ये अश्लील गंदी पोस्ट डालते हैं, आप इन चीज़ों का विरोध करें, इनकी आईडी के खिलाफ रिपोर्ट करें, इनको ब्लॉक करें, बैन करें, तब जाके जब इनके फॉलोवर्स कम होंगे तब जाके कुछ समाज में अच्छा मैसेज आएगा, तब एक अच्छे समाज का निर्माण होगा। किसी को कोई और सवाल है तो पूछे, फिर मैं अपने लाइव का एंड करती हूँ। हाँ जी, मैं संत रामपाल जी महाराज की शिष्य हूँ। भारत सिंह जी। तलत जमाल। जितने भी लोग मेरे को इस टाइम लाइव देख रहे हैं, जो चाहते हैं कि अच्छे समाज का निर्माण हो, भारत एक अच्छा, एक जो सभ्य देश बने, तो उसके लिए आपको आगे आना पड़ेगा, अपने घर से शुरुआत करनी पड़ेगी और अपने जो फ्रेंड सर्कल है, आप इस वीडियो को लाइव पूरा होने के बाद शेयर ज़रूर कर दें ताकि उन तक भी मैसेज जाए। अगर आप नहीं खुद से बोल सकते तो आप ये मेरी वीडियो शेयर कर दीजिए, क्या पता दो चार लोगों में ही सुधार हो जाए, तो ये बहुत बड़ी बात होगी, मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। प्रभात कुमार जी, मुझे प्रवचन देने की ज़रूरत नहीं है। प्रवचन जो है संत देते हैं, तो मैं संत नहीं हूँ, मैं संत की शिष्य हूँ और मेरे जो संत हैं, मेरे गुरु हैं, वो संत रामपाल जी महाराज हैं और मैं उनकी शिष्या हूँ और उन्हीं के दिए ज्ञान आधार से आज मैं लाइव आई हूँ और आपको जो बात बता रही हूँ, तो अगर आपको अच्छी लगती है, सही लगती है, तो आप शेयर कर दें और और लोगों तक भी ये बात पहुँचाएँ, ये मैसेज दें।
किसी और का कोई सवाल है तो पूछ सकता है। अभी बहुत से लोग लाइव देख रहे हैं। सबको सत साहिब नमस्कार, राम राम। मेरे पेज पर मेरे कमेंट मेरी जो पोस्ट है मेरे लाइव पर, अगर जितने भी, खैर फ़िलहाल किसी ने फालतू तो नहीं किया बकवास, पर एक दो जो है मेरी नज़र में तो उनको पेज से बैन किया जाएगा, क्योंकि मेरे पेज पर ऐसे घटिया किस्म के लोगों की ज़रूरत नहीं है मुझे। इस पेज पर वही चाहिए जो इन चीज़ों को समझ सकें और पेज बढ़ाने में आ, मेरी हेल्प करे ताकि अच्छा मैसेज समाज पर जाए। ओके जी, फिर राम राम सबको, सत साहिब, राम राम, नमस्कार। दोबारा आऊँगी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप मेरी ये वीडियो को शेयर कर दें, मैं इसको अपने पेज पर पिन कर दूँगी। और आज का जो मेरा विषय था तो वो यही था कि जो डर्टी Bollywood है, हमें उसके खिलाफ आवाज़ उठानी पड़ेगी, इसको बैन होना ज़रूरी है, इसका बहिष्कार होना ज़रूरी है। आप ट्विटर पर इसके खिलाफ हैशटैग चलाएं, ठीक है, चाहे आप इसके खिलाफ पोस्ट करें या मेरी तरह लाइव करें, तो इन चीज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाएं। कम से कम जो ये लोग आपके देवी देवताओं के नाम पर अश्लील अभद्र फिल्में बनाते हैं, ठीक है, गाने बनाते हैं, तो आप उनके खिलाफ तो कर ही सकते हैं। तो आप उन चीज़ों का बहिष्कार करें और अपने पेज से, अगर अपने अकाउंट से इन लोगों को अनफॉलो करें, ब्लॉक करें, इनके आईडी रिपोर्ट करें, ताकि इन लोगों को अपनी औकात पता चले, इनको पता चले कि तुम पैसों के कारण कितनी गिर चुके हो और समाज में आप कितना गलत मैसेज दे रहे हो। आपके कारण कहीं क्राइम हो रहा होगा, कहीं किसी के साथ दुर्व्यवहार हो रहा होगा, और समाज में जो आज जो लड़कियां उनका घर से निकलना भी इन्हीं लोगों के कारण दूभर हो रखा है। ठीक है जी, नमस्कार, सत साहिब, राम राम, राम राम, सत साहिब जी, सत साहिब।